banty ka pahela din school में। एक प्यारे से गांव में रहता था एक छोटा सा बच्चा जिसका नाम था बंटी। बंटी का बचपन तो बस मस्ती, खेल और घर के आसपास के खेतों में दौड़ने में ही गुजर रहा था। लेकिन एक दिन उसके माँ-बाप ने फैसला किया कि अब बंटी को स्कूल भेजेंगे। बंटी ने स्कूल के बारे में सुना था, लेकिन उसने कभी अपने गांव के बाहर का कुछ नहीं देखा था। उसका दिल तो घबराया हुआ था, लेकिन उसने सोचा, चलो एक नया सफर शुरू करते हैं। banty का पहला दिन स्कूल में था और उसने अपने नए स्कूल यूनिफॉर्म में खुद को देखा। उसने अपने पापा से कहा, पापा, मुझे थोड़ा डर लग रहा है। पापा ने मुस्कुराया और कहा, बेटा, ये एक नया अनुभव होगा और तू नए दोस्त बनाएगा, मजा आएगा। बंटी ने अपने बैग में अपनी फेवरेट कहानी की किताब रख ली, जिसे उसके पापा ने उसे दी थी। स्कूल के दरवाजे पर पहुंचते ही बंटी ने देखा एक प्यारा सा प्लेग्राउंड और सामने एक सुंदर सी बिल्डिंग। उसके चेहरे पर एक चंचल मुस्कुराहट थी। क्लासरूम में बंटी ने अपनी टीचर मिस प्रीति को देखा। मिस प्रीति ने बंटी को बहुत प्यार से बुलाया और उससे अपने क्लासमेट से मिलवाया। दोस्तों ने बंटी को खिलौने दिखाए और कहा, हम सब यहाँ एक बड़ा परिवार है। पहले दिन के खत्म होने पर बंटी ने अपने माँ-बाप को बताया, मुझे स्कूल बहुत अच्छा लगा और मैंने नए दोस्तों को मिला। अब से हर दिन स्कूल जाना मेरा नया फेवरेट टाइम होगा। इस तरह से banty का school का सफर शुरू हुआ। उसने नए दोस्तों से दोस्ती की, नए चेहरे देखे और हर दिन नए सीखने का मौका पाया। स्कूल ने उसके लिए एक नया दुनिया खोला, जहां हर कोना था एक नया अनुभव। मोरल ऑफ द स्टोरी. इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि कभी-कभी नए चेहरे, नए दोस्तों और नए अनुभव हमें बहुत कुछ सिखाते हैं। हर नया दिन एक नई कहानी लेकर आता है और जब हम खुले मन से नए सफर में कदम रखते हैं तो हम अपने आप को और भी अच्छे तरीके से समझ पाते हैं।